तापी नधिमादी मड़ी आवेला रिवोल्वर मित्रों नी हत्या करनार्नी हत्या माटे फरी रहेल युवानने क्राइम प्रांच चे जड़बी पड़ेयो पिस्टल औने वेपन तापी नदी माथी मड़ियावी हती, जीतु औने निलेस भक्तो ए तापी नदी मां फैकला रुपया लेवानू काम करता हता। शूरत सहर की क्राइम ब्रांच के इस्पेक्टर आराई जड़िया की टीम ने एक आरोपी जीतू उर्फे जीतू बिल्लो सनाब आलजी भाई राठोर जिसकी उमर 25 साल है उसको गिरबतार किया उसके पास से दो रिवालवर अच्छी क्वाल्टी की एक तमंचा देशी तमंच है और छे कार्थूस रिवालवर की लोड़ेड रिवालवर के साथ घुमता वह पकड़ाया और उसके बाद यह देखा गया कि यह जो आरोपी था उसके पूछ परज में ऐसा आया कि यह आरोपी और एक इसका मित रुवा करता था निलेस वडवी यह दोनों जो नदी में को पैसा डालता है कोई दूसरी चीछ डालता है उसका धूलने काम करते थे तो उनके धूरते समय दो महिना पहले इनको एक पॉलिट्रीन का पाउच मिला जिसके अंदर चार विपन मिले दो रिवालवर एक देशी दमांचा और एक पिस्टल मिला पिस्टल किनों ने वापस व चक्को मार के मर्डर करने के बाद ये आरोपी विशाल जेल में है दर्मियान जो विशाल का मामा होता है ये प्रकास मांची करके और प्रकास मांची का बतीजा होता अर्जुन अर्जुन ने अभी एक हपता पहले ये जो जीतू जो वेपन साथ पगड़ा है इसका हाथ मार के फ्रेक्चर किया और उसके बाद यह जीतु का ऐसा मानना था कि मेरे दोस्त निलेज का मडर करने में प्रकास मांची और अर्जुन का अलग अलग गुना दाखिल अलडी पहले हो चुके हैं मोबाइल स्नेचिंग के लूट के गुना दाखिल हुए है पासा का भी आरोपी पासा में भी जा चुका आई है अब हमारी तपास में यह हम लोग देख रहे हैं यह वेपन जो मिला एक दो वेपन रिकोवर करने के लिए स्विमर से उनकी मदद लेकर हम लोग करवाहि कर रहे है जो है जिसे हम पिस्टल मिले और यह जो रिवालवर आई है वहां पर ही यह शोर्स का था कहा से आई है कोई क्राइम में इन्वाल पहले हुए उन दिसा हमारी क्राइम ब्रांच कर रही हैं जितु जो पपडा गया है जीतु जो है ये इसके उपर 6 गुना जैसे हमने बताया दाखिल ने ये स्नेचिंग का मॉबाइल स्नेचिंग वारा का इस तरह दंदा करता था जो है मारा मारी कभी गुना इसके उपर है जो है मारा मारी के भी है चैने स्नेचिंग के भी है चोरियों के भी है और ये पासा के भी आरूपी है पासा में भी उम्रा पुलिश्य ने पासा भी किया गया है तो इसी क्रिमिनल बैक्ग्राउंड है कुल 6 गुला के साथ बुरो रिपोर्ट S9 News सूरत अमारी तमाम माहिती थी अपडेट चेहवा माटी चुड़ाए लड़ हो S9 News साथे